आज सरला जी के घर में मेहमानों की भीड़ लगी हुई थी क्योंकि उनके छोटे बेटे रोहन की शादी हुई थी। हमने सुना है आपकी बहू दहेज में सोने का पलंग लाई है। वैसे कहाँ रखा है वो सोने का पलंग? वो बहू के कमरे में ही रखवा दिया हमने। आंटी जी, आपको मेरे दहेज में आया हुआ सोने का पलंग देखना है क्योंकि उन आंटी को भी वही देखना है। मम्मी जी, मैं इन सबको अपना सोने का पलंग दिखा दूं? हाँ हाँ बहू, क्यों नहीं। ठीक है, तो जिस जिसको भी मेरा दहेज का सोने का पलंग देखना है वो मेरे साथ कमरे में आ जाए। चलो चलो, बहू के दहेज का सोने का पलंग देखते हैं। सब औरतें छोटी बहू प्रिया के दहेज में आया सोने का पलंग देखने के लिए उसके कमरे में घुस गई। प्रिया के कमरे में बहुत ही सुंदर सोने का पलंग सजा हुआ था। बहू, तुम्हारा पलंग तो बहुत सुंदर है। हमने तो पहली बार ऐसा सोने का पलंग देखा है। सरला जी के तो भाग्य खुल गए, तुम तो सोने का खजाना लेकर आई हो इस घर में। आंटी जी, ये सब तो मेरे पापा के कारण हुआ है। मेरे पापा का बहुत मन था मेरी शादी में सोने का पलंग देने का। वैसे तो उन्होंने सोने की और भी चीजें दी हैं, पर ये पलंग तो उन्होंने बहुत स्पेशल बनवाया एक माने हुए सुनार से। प्रिया का घमंड उसके चेहरे पर साफ दिखाई दे रहा था। वो अपनी अमीरी का बहुत ज्यादा बखान कर रही। कुछ देर बाद औरतें चली गईं, तब प्रिया की सास उसके पास आई। प्रिया बहू, अपने मुंह से खुद की इतनी तारीफ नहीं करते, लोग नजर लगाते हैं। माँ जी, अब मेरे पापा ने मुझे दहेज में सोने का पलंग दिया है तो बताऊंगी ही ना, इसमें नजर किस बात की लगनी है। अब मैं अमीर खानदान की हूँ तो अपनी अमीरी दिखाने वाली चीजें तो दिखाऊंगी ही ना। हर किसी के दहेज में नहीं आता ऐसा सोने का पलंग, मेरे दहेज में आया है, मैं तो दिखाऊंगी। जैसी तुम्हारी मर्जी, अब मैं क्या ही बोलूं। प्रिया को जब देखो जिससे देखो बस सोने के पलंग के बारे में ही बात करती रहती थी। उसकी ये बात घर में किसी को भी पसंद नहीं आ रही थी। सीमा, मेरे कमरे में झाड़ू आराम से लगाया करो, मेरे सोने के पलंग पर निशान आ गए तो जानती हो कितना महंगा सोने का पलंग है मेरा। भाभी, इस घर में मैं इतने सालों से काम कर रही हूँ, मुझे रेखा भाभी ने कभी नहीं बोला। आपको जब से सोने का पलंग आया है तो आप मुझे ये बात पचास बार बोल चुके हो। मुझे काम ही नहीं करना इस घर में, जब देखो टोका टोकी चिल्लम चिल्ली शुरू हो गई है। अरे सीमा, क्यों गुस्सा हो रही हो? प्रिया, तुम्हें पता है अगर सीमा काम छोड़कर चली गई तो सारा काम हमें ही करना पड़ेगा। तुम्हारे घर से सोने का पलंग क्या आ गया, तुम तो जिसको देखो उसे ही सुनाती रहती हो। अपने अमीर होने का इतना घमंड मत करो प्रिया, हम भी कोई कम पैसे वाले नहीं है। घमंड तो करूंगी भाभी, आपसे ज्यादा दहेज लेकर आई हूँ। आप लकड़ी का पलंग लेकर आए थे, मैं सोने का पलंग लाई हूँ, इसलिए हम दोनों में अंतर तो हमेशा रहेगा। प्रिया मुंह बनाते हुए कमरे में चली गई। उसकी ये बात जेठानी रेखा को बुरी तो लगी, पर वो ज्यादा कुछ नहीं बोली। रेखा बहू, तुम तो समझदार हो, बेकार में अगर प्रिया से बहस हुई तो घर में कलेश हो जाएगा और ये सब मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती। तुम इससे ज्यादा बात ही मत करो। प्रिया कमरे में गई तो रोहन उस पर गुस्सा होने लगा।
प्रिया, तुम जानती हो मेरी और तुम्हारी लव मैरिज हुई है, पर हर समय अपने सामान और पैसों के बारे में सुनाना क्या अच्छी बात है? ऐसे सब तुम्हें गलत समझेंगे, पर मैं जानता हूँ कि तुम दिल की बहुत अच्छी हो। इस तरह की बातें करना छोड़ दो। रेखा भाभी बहुत अच्छी हैं, उनके साथ प्यार से रहो।
तो मैं कौन सा लड़ाई कर रही हूँ? मैंने तो बस अपनी बात रखी। अब मेरे पापा ने इतना महंगा दहेज दिया है, शहर में उनका नाम है, उन्होंने मुझे ये सोने का पलंग दिया है। आज तक किसी के दहेज में सोने का पलंग नहीं गया। मेरी सारी सहेलियों के बीच मेरी वाहवाही हो रही है और कल तो मेरी सहेलियां मुझसे मिलने और मेरा ये सोने का पलंग देखने आ रही हैं। मैंने कल सबको चाय नाश्ते पर बुलाया है।
ठीक है, अच्छी बात है, बुलाना चाहिए, पर प्लीज लड़ाई से दूर रहना, कोई भी बहस ना हो घर में, सबसे प्यार से रहो प्रिया, बस मैं यही चाहता हूँ।
अगले दिन प्रिया की सहेलियां उससे मिलने आती हैं। पहले प्रिया उन्हें ड्राइंग रूम में नाश्ता करने के लिए बैठा लेती है। और बता, कैसी कट रही है तेरी मैरिज लाइफ? हाँ अच्छी तो है, रोहन तो बहुत प्यार करते हैं, पर फैमिली में थोड़ा अंतर है। मैं थोड़ा ही पैसे वाले हाई फाई घर की हूँ। यहाँ ठीक है, बस ये समझ लो। बाकी मेरे पापा ने तुम्हें पता ही है बहुत महंगा दहेज दिया है। साथ में मैंने तुम्हें बताया था ना, सोने का पलंग भी दिया पापा ने। तो बस जैसे मैं अपने घर में रहती थी वैसे यहाँ का माहौल मैंने बना ही लिया है। तुम लोग चाय नाश्ता करो, फिर मैं तुम्हें अपना सोने का पलंग दिखाऊंगी। प्रिया सबके लिए समोसे मंगवाए, तुम सर्व कर दो। रेखा भाभी, मेरी फ्रेंड समोसे कम ही खाती हैं। हाँ समोसे तो हम लोग भाभी कम ही लेते हैं, हम लोग तो पिज्जा पास्ता बर्गर वगैरह ही ज्यादा पसंद करते हैं। अरे तू पहले बताती, हम वही ऑर्डर कर देते। माँ जी मैंने कर दिया ऑर्डर, मुझे लगा आप लोगों का खर्चा ना हो इसलिए मैंने अपने अकाउंट से पैसे दे दिए। अरे तूने अपने अकाउंट से पैसे क्यों दिए? रोहन तुझे खर्चा नहीं देता क्या? क्या करें, इतने लोग हैं घर में तो खर्चा भी ज्यादा है, इसलिए मैं रोहन पर अपने खर्चों का दबाव डालती नहीं हूँ। मेरी शादी को एक महीना हो गया है, मैं तो खुद ही सारा खर्च करती हूँ। अच्छा मैं तुम्हारे लिए पिज्जा और पेस्ट्री लेकर आती हूँ। प्रिया रसोई में नाश्ता लेने के लिए जाती है। प्रिया की बातों से उसकी सास और जेठानी बहुत गुस्से में थी। प्रिया, हमने तो तुम्हें कभी नहीं कहा कि तुम खर्च करो, ये बात तो गलत है। तुम अपनी सहेलियों के सामने हमारा अपमान कर रही हो। प्रिया कुछ बोली ही नहीं। उसने चुपचाप प्लेट में पिज्जा, पेस्ट्री और बर्गर डाले और अपनी फ्रेंड्स के लिए ले गई। माँ जी, मैं प्रिया का कमरा ठीक कर देती हूँ। आज उसने सीमा से सफाई नहीं करवाई थी, उसकी सहेलियां कमरे में जाएंगी तो उन्हें बुरा लगेगा। रहने दो बहू, अगर तुमने उसके सोने के पलंग को छेड़ा तो बेकार में उल्टा सीधा बोलेगी और मुझे फिर बर्दाश्त नहीं होगा। कोई बात नहीं, पर कमरा बिखरा हुआ भी तो अच्छा नहीं लगता ना, मैं कर आती हूँ ठीक। रेखा प्रिया का कमरा ठीक करने के लिए जाती है। रेखा सोने के पलंग की चादर ठीक कर रही थी, तभी पलंग के साइड में रखा हुआ पानी का गिलास गिर जाता है। रेखा कपड़े से पलंग पर गिरा पानी पोंछने लगती है, पर उसे ऐसा कुछ दिखाई देता है जिसे देखकर वो दंग रह जाती है। रेखा प्रिया की अलमारी में से एक साड़ी खींचती है और पलंग के साइड में बिछा देती है। तभी प्रिया अपनी सहेलियों को लेकर कमरे में आ जाती है। पलंग पर बिछी साड़ी को देखकर प्रिया गुस्से में आ गई थी, पर वो अपनी सहेलियों के सामने कुछ नहीं बोली। ये देखो मेरे सोने का पलंग तुम्हें कैसा लगा? ये तो बहुत सुंदर है प्रिया, सचमुच तेरे पापा ने दहेज में ये सोने का पलंग बहुत सुंदर दिया है, पर इस पर साड़ी क्यों बिछा रखी है? ये साड़ी तो तुम्हारे पलंग की शो खराब कर रही है।
एक सेकेंड, गलती से काम वाली रख गई हो कि मैं हटा देती हूँ। अरे नहीं नहीं प्रिया, मैं बाद में हटा दूंगी, रहने दो, तुम अपनी फ्रेंड्स को लेकर बाहर जाओ, मैं ठीक करके आती हूँ। फ्रेंड्स के जाने के बाद प्रिया रेखा पर भड़क पड़ी, पर जब उसे सच्चाई पता चली कि रेखा ने साड़ी क्यों फैलाई थी तो वो बहुत शर्मिंदा हुई और उसने फौरन अपने पापा को कॉल किया। उसके पापा आए तो साथ में वो सुनार भी आया। सच्चाई तो ये थी कि जूलर ने उन्हें बेवकूफ बनाया था। सोने का पलंग नकली सोने का था। रेखा ने जब पलंग से पानी साफ किया तो साथ में गोल्डन पॉलिश भी उतर गई, पर उस समय रेखा ने स्थिति को संभाल लिया और किसी के सामने सच्चाई नहीं आने दी। पापा, मैं इन सबको इतना गलत बोलती थी, मैंने हमेशा इस सोने के पलंग के लिए ना जाने इन सबको कितना सुनाया, पर आज मैं अपने किए पर बहुत शर्मिंदा हूँ। I am sorry भाभी, I am sorry माँ जी, आज भाभी ने मेरी फ्रेंड्स के सामने मेरी इंसल्ट होने से बचा ली। Thank you भाभी।
किशोरी लाल, मैंने तुमसे भरोसे पर सोने का पलंग बनवाया था, पर तुमने नकली पलंग देकर ठीक नहीं किया। इंस्पेक्टर साहब, इस चोर को ले जाइए, न जाने इसने और कितने लोगों को ठगा है नकली सोना बेचकर।
कोई बात नहीं बहू, तुम्हें अपनी गलती का एहसास है, ये बहुत बड़ी बात है। प्रिया को अपनी गलती का एहसास था, इसलिए उस दिन के बाद उसने अपने स्वभाव को बिल्कुल बदल लिया, जिससे उसे ससुराल में प्यार और सम्मान दोनों मिले।
जीती रहे, आखिर तूने कर दिखाया निशा।
हाँ पापा। इतना कहकर निशा अपने सामने खड़े आदमी को सल्यूट करती है और तभी वहां खड़े सारे मोहल्ले वाले निशा और राम के लिए जोर जोर से ताली बजाने लगते हैं। तालियों की गड़गड़ाहट से पूरा मोहल्ला गूंजने लगता है। तालियां रुक नहीं रही थी और उन तालियों को सुनकर राम कहीं खो जाता है। राम को याद आता है जब वो कॉलेज में था और गाना गा रहा था, तब पूरे हॉल में उसके लिए ऐसे ही तालियां बज रही थी। हर कोई उसकी तारीफ कर रहा था, पर राम तो बस संध्या को ही देखे जा रहा था। ये कहानी है राम, संध्या और निशा की। उस दिन।
संध्या, संध्या,
हम्म,
आज मेरी परफॉर्मेंस है, तुम आओगी ना?
क्यों, मैं क्यों आऊं?
तुम आओगी तो मुझे अच्छा लगेगा।
अच्छा ठीक है, मैं सोचूंगी। संध्या और राम एक ही कॉलेज में पढ़ते थे। संध्या देखने में बहुत ही सुंदर थी और बहुत समझदार और संस्कारी भी थी। राम उसे दिल ही दिल में पसंद करने लगा था। ये बात संध्या भी जानती थी, लेकिन राम उससे कह नहीं पाता था। उस दिन शाम को परफॉर्मेंस के बाद राम ने बड़ी हिम्मत करके संध्या से कहा,
संध्या, मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूं।
रहने दो राम, मैं जानती हूँ कि तुम मुझसे क्या कहना चाहते हो। देखो, जो तुम सोच रहे हो ना, वो कभी नहीं हो पाएगा।
पर दिक्कत क्या है? मैं पढ़ाई लिखाई में अच्छा हूं, अच्छा गाना गाता हूं, मेरे पिताजी नौकरी करते हैं, फिर तुम क्यों नहीं मान रही?
मैं नहीं, मेरे पिताजी नहीं मानेंगे राम। वो एक छोटे से किसान हैं। वो चाहते हैं कि मैं और मेरी बहन पढ़ लिख कर कुछ बड़ा करें। और रही बात शादी की, तो वो कभी भी अपनी जात बिरादरी से बाहर जाकर मेरी शादी नहीं करेंगे।
पर जमाना बदल गया है संध्या, अब ये जाति बिरादरी के बारे में।
मैं भी नहीं सोचती राम, पर मेरे पिताजी सोचते हैं। वो वैसे भी बीमार रहते हैं, मैं उन्हें किसी भी तरह की तकलीफ नहीं देना चाहती। इतना कहकर संध्या वहां से चली गई, पर राम संध्या से बहुत प्यार करता था और हर हाल में उससे शादी करना चाहता था। संध्या के मना करने के बावजूद वो नहीं माना और किसी तरह संध्या का पीछा करता हुआ उसके घर तक पहुंच गया। शहर से लगे एक गांव में वो एक कच्चा मकान था। उस घर की हालत बहुत ही खराब थी। उस कच्चे घर को देखकर राम हैरान रह गया कि संध्या किस मुश्किल दौर से गुजर रही थी। वो जैसे ही घर के अंदर आया तो उसने देखा कि संध्या अपने पिता को दवाई पिला रही थी और उसकी छोटी बहन पास में ही चूल्हे पर खाना बना रही थी। राम, तुम यहाँ?
मुझे बस तुम्हारे पिताजी से कुछ बात करनी है। कौन है संध्या?
कोई नहीं बाबा, वो
मैं राम हूं। नमस्ते। नमस्ते। <coughs> मैंने तुम्हें पहचाना नहीं बेटा। जी, मैं आपकी बेटी संध्या के साथ कॉलेज में पढ़ता हूं। अंकल जी, मैं आपकी बेटी से बहुत प्यार करता हूं और उससे शादी करना चाहता हूं। इस घर की हालत देख रहे हो बेटा, मैं तुम्हें क्या दे पाऊंगा? मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस संध्या को मेरे साथ भेज दीजिएगा। मैं आपसे वादा करता हूं कि मैं जिंदगी भर उसका ख्याल रखूंगा।
मेरा ख्याल तो तुम रख लोगे, पर उसके बाद मेरी छोटी का क्या होगा? वो देखो, वो मेरी छोटी बहन है, अभी स्कूल में पढ़ती है। मैं कॉलेज के बाद काम करने जाती हूँ, जो पैसे कमाती हूँ उसी से पिताजी की दवाई और इस घर का खर्चा चलता है, समझे? इसीलिए मैं तुमसे शादी करने के लिए मना कर रही थी और तुम सीधा मेरे घर चले आए। मेरे हालात ऐसे हैं कि मैं तुमसे क्या किसी से भी शादी नहीं कर सकती। अब हम पर तरस खाओ और चले जाओ यहाँ से, प्लीज। राम वहां से चला गया। उसकी आंखों में आंसू थे। उसे पता नहीं था कि संध्या इतने बुरे हालात से गुजर रही थी, पर उसने भी ठान ली थी। अगली सुबह वो अपनी मोटरसाइकिल लेकर संध्या के घर पहुंचा और उसे अपने साथ कॉलेज ले गया। शाम को संध्या के पिता के लिए उसने दवाइयां ली और फिर संध्या के साथ उसके घर पहुंचा। उस दिन राम सबके लिए बाहर से खाना लाया था। सबने मिलकर साथ में खाना खाया और फिर संध्या जब अपने काम पर चली गई तो राम उसकी छोटी बहन को पढ़ाने लगा। संध्या की छोटी बहन पढ़ने में बहुत होशियार थी। ये देखकर राम को बहुत अच्छा लगा। उसने हीरालाल के साथ ढेर सारी बातें की और फिर वो वापस अपने घर चला गया। अब तो राम इसी तरह हर रोज संध्या और उसके परिवार का ख्याल रखता। संध्या के साथ साथ उसके पिता और उसकी छोटी बहन भी उसे बहुत पसंद करने लगे थे। सब ठीक चल रहा था, लेकिन फिर एक दिन, राम, राम जल्दी से आओ, बाबा खून की उल्टी कर रहे हैं।
तुम चिंता मत करो, मैं अभी आता हूं।
राम बाइक से बहुत तेज संध्या के घर पहुंचा। उसने देखा कि हीरालाल की आखिरी सांसें चल रही थी। उसने फौरन एम्बुलेंस बुलाने के लिए अपना फोन निकाला, पर तभी हीरालाल ने कांपते हुए हाथों से उसका हाथ पकड़कर संध्या के हाथ में रख दिया और कहा,
अब मेरे पास समय नहीं है बेटा। वादा करो कि मेरी बेटी संध्या को पत्नी के रूप में और मेरी छोटी बेटी निशा को बेटी के रूप में हमेशा खुश रखोगे। मैं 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 वादा करता हूं आपसे।
इतना सुनते ही हीरालाल ने उन दोनों के सिर पर हाथ रखा और स्वर्ग से धार गए। कुछ दिनों बाद ही राम ने मंदिर में संध्या से शादी कर ली और वो संध्या और उसकी छोटी बहन को लेकर अपने घर चला गया। पर बिना दहेज की बहू और दहेज में आई साली देखकर राम के घर वालों ने उसे घर से बाहर कर दिया। तब राम ने एक घर किराए पर लिया और एक नई जिंदगी शुरू की। लेकिन ये सब इतना आसान कहाँ था। पड़ोसी उसे और उसकी पत्नी संध्या को ताने मारने लगे। अरे देखो तो कितनी बेशर्म है ये लड़की, अपने साथ अपनी बहन को भी ले आई। <laughs> और देखो तो सही, दहेज के नाम पर बस एक साली आई है जनाब की। खैर मजे तो राम के हैं, बीवी के साथ साथ साली भी मिल गई। <laughs> Buy one get one offer मिला है इसे तो। <laughs> राम, संध्या और निशा ने हर बात सुनी, पर उन्होंने किसी को कुछ नहीं कहा। फिर उसी शाम, जीजा जी आप मुझे पढ़ा देंगे?
जीजा जी नहीं, आज से तुम मेरी बेटी हो, मुझे पापा कहोगी। मैं आज से तुम्हारा पिता हूं और तुम मेरी बेटी।
ये वही पड़ोसी थे जो आज निशा और राम के लिए अब तक तालियां बजा रहे थे। उनकी तालियों में जैसे क्षमा याचना थी जो वो राम और संध्या से मांग रहे थे। तभी संध्या ने राम की तरफ देखकर कहा, आज तुमने अपना हर फर्ज निभा दिया। मैं खुशकिस्मत हूं कि मुझे तुम मिले।
नहीं संध्या, मैं खुशकिस्मत हूं जो मुझे तुम जैसी पत्नी और निशा जैसी होनहार बेटी मिली, जिसने मेरा नाम रोशन कर दिया और लोगों के तानों को तालियों में बदल दिया।